कि नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर संजय सर विलकम करते हैं आपका एन एकेडमी युप्यश्य हिंदी चैनल पर बच्चों आज आपकी क्लास हम शुंगवन्स को डिसकस करेंगे आज की क्लास में लेकिन आपको हम कुछ चीजे बता दें जैसे सुंग वन्स आपके मौर्योत्तर काल से जुड़ा हुआ वन्स ऐब च्चों यह जो मौर्योत्तर काल का फेज है, मौर्योत्तर काल का जो duration है, यहां पर कला और संस्कृति यानि सामाजिक छेत्र और आपका जो संस्कृतिक छेत्र है और कला इन तीन सेक्टर से ज़्यादा कोशन पूटप किये जाते हैं, तो आज की कलास में हम सुंग बंस का जो एतिहास यानि जो राजनेतिक तथ्य है, यानि राजनेतिक घटना करम है, उस पर हम मुखरूप से फोकस करेंगे, लेकिन अगली हम कुछ कलासें, आपको कम से कम दो कलासें, आपको हम मौर्योत्तर काल की समाज और संस्कृति पर डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहां से बहुत ज्याद साथमाद वंस देखेंगे वहां से भी समानिता सामाजीक और सांस्कृतिक कोश्चन ही उठाये जाते हैं और उसी तरह आपको सुंग वंस में भी यहां पर समाज और संस्कृति से जुड़े हुए कोशन पूशे जाते हैं पुलिटिकल हिस्टी से बहुत कम कोशचन पूशे जाता है यानि राजनेतिक शेतर से पूछा जाता है अन्य था कोई कोशन आपको राजनेतिक तौर पर जुड़ा हुआ दिखेगा नहीं ज्यादा तर प्रस्ण बच्चों आपको जो है सामाजिक और सांस्कृतिक शेतर से ही दिखेंगे तो जो मौर्योत्तर काल है जिसको एक डार्क फेज के अभी नाम दिया गया है इस काल पे सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से जुड़े हुए ज़्यादा कोशन पूट अप किये गये हैं ठीक तो चलिए हम यहाँ पर सुरू करते हैं बच्चों सभी लोग क्लास से जुड़े जाईए चस्मा दन तो सभी लोग फटाफट क्लास से जुड़िए बच्चों आप लोग चलिए मैक्समूम लोग जो है चलिए देखिए तो आज हम चर्चा करेंगे बच्चों मौरियोत्तरकाल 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 जिसका डियूरेशन माना जाता है 220 से 220 से 300 इश्वी तक इसका डियूरेशन कब से कब तक माला जाता है 220 से 300 इश्वी तक ठीक है अब देखिए कहा जाता है कि यहां का मौरियोत्तरकाल में आप किन किन राजवन्सों को पढ़ते हैं तो मौरियोत्तरकाल उसकाल को कहा जाता है जब मौरे वंस का क्या हो गया पतन हो गया मौरे वंस के पतन के बाद जिन वंसों का उदर होता है उसे हम क्या क्या जिस जो काल आता है उसे क्या कहा जाता मौरे उतर काल यानि मौरे शे इतर यानि मौरे वंस के बाद का डूरेशन ठीक है तो कहा जाता है कि मौरे जब पतन हुआ तो चुकि मौरेवन सामराज जो है एक बहुत बड़े भूभाग पर विस्तारित था बच्चों लेकिन जब मौरेवन से का पतन हो गया तो कहा जाता है कि भारत जो है भारत में छोटे-छोटे राज्यों का उदय होता है दो तरके घटना करम दिखते हैं पहल पिदेशी भी उठाएंगे और इसी समय भारत पर कई भीदेशी आक्त्रमने भी हुए हैं ठीक है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि भारत में किन छेत्री राज्यों का उदय होता है तो भारत में आप देखेंगे तो कौन कौन से छेत्री राज्य आपको दिखेंगे छेत्री राज्य ये ग्राफ हमने एक दिन बनाया था लेकिन आज हम सिर्फ आपको मुख्य मुख्य राज्यों की चर्चा करेंगे इसमें सबसे पहला शुंग बंस आपको दिखेंगा शबसे पहला वंस है बच्चों शुंग वंस जिसको आप पढ़ेंगे इसके बाद आपको कणव वंस दिखेगा कणव वंस मुख्य रूप से दिखेगा और फिर साथवाहन वंस है उत्तर भारत की हम बात कर रहे हैं साथवाहन वंस है फिर हम वाकाटक वंस देखेंगे वाकाटक वंस तेक ये छेत्री राजवंसों का उदे होता है कहा जाता कि मौर्य वंस का जब पतन हुआ तो छेत्री राजवंसों का उदे होता है इन्ही सात्वाहनों के बाद जो है आभीर वंस आता है बच्चों तो उत्तर चेत्रों में देखेंगे यानि उत्तर भारत के चेत्रों में देखें तो मौर्यों के पतन के बाद इन राजवन्सों का उद्य होता है और इसी समय आप देखेंगे तो बिदेशी आकर्मन कारियों में बिदेशी आक्रमण कारी यानि बिदेशी आक्रमण जो हुआ उसमे कौन-कौन आता है तो बिदेशी आक्रमण में सबसे पहले हिंदेवन सासक है फिर उसके बाद जो है आपके सक है सक है, पार्थियन है बच्चों और इसके बाद आपके कुशाण है ये आपके बिदेशी आक्रमण कारी है ये क्या है बिदेशी आक्रमण कारी है जिन्होंने भारत के राजनेतिक विखंडन की इस्तिती का फायदा उठा कर लाब उठा कर भारत पे क्या किया आकर्मन किया तो हमको आज पढ़ना है किसको शुंगवन्स को लेकिन आप सास साथ यहां भी देखते रहें कहा जाता है कि जिस समय यहां पर शुंग होंगे भारत के अंदर यानि मगध में जब सुंगों का राज्य होगा तो उसी समय उत्तर भारत छेत्र में हिन देवन सासक के अधीन चला जाएगा और आप देखेंगे कि मिनांडर आपको मैं पढ़ा चुका हूं बच्चो मिनांडर जो डिमेट्रियस वन्स का था बैक्ट्रियन सासक था और मिनांडर की मुद्राएं जो है आपके मतुरा तक प्रचलन में थी यानि मतुरा तक का जो भूभाग है वो चला गया किसके हाथ में बिदेशियों के हाथ में तो कहा जाता कि सुंग वन्स के अधीन जो राज्य बचा वह बेहत क्या है कम था यानि दच्छिड में आप देखेंगे तो बिदिशा तक उत्तर में आप देखेंगे तो कस्मीर के निचले हिस्से तक और पश्चिम मे देखेंगे आप तो पूर्वी बिहार तक का शेतर के वल सुंगों के अधीन दिखाई देता है तो जिस सुंग राज जवन्स की चर्चा हम करने चल रहे हैं उस सुंग राज जवन्स के पहले हम भगोली की सिती आपको बताते हैं ठीक है लेकिन सबसे पहले बच्चों अप सबसे जितने भी आप लोग जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं आप लोगों से मेरा बिनम्र निवेदन है कि अगर आप एक सीरियस कंडिडेट हैं अगर आप UPSC या स्टेट कमीशन एक्जाम के लिए सीरियस हैं बच्चों तो आप या तो धिहान से सुना करिए या क किसी तथात्मक चीजों पर आप डिसकस किया करिए ठीक है क्योंकि आप जितने भी हो मेरा ये मानना है कि सभी सिरियस कंडिडेट हो और लगातार आप लोग लाइव रहते हैं क्लास में तो इसका मतलब मैं यही मान कर चलता हूं कि जितनी मेहनत हम करते हैं उससे कम से कम दो गुना मेहनत की उम्मीद मैं आप से करता हूं यह मेरा एक्सपेक्टेशन होता आप से क्योंकि आप में अभी एक बहुत जुनून है एक ऐसा पोटेंसियल एक ऐसी एनरजी है कि जिसका अगर पॉजटिव आप लोग यूज करें तो बहुत आगे जा सकते हैं यानि आपने किसी भी लक्ष को आप कवर कर सकते बच्चों तो थोड़ा सा आप इस डियूरेशन में यह जो आपकी एस लिमिट होती है इसमें थोड़ा सा आपको थोड़ा केर रहने की ज़रुत होती है और मुझे उम्मीद है आप सभी सिरियस कंडिडेट है तो पढ़ाई का आनंद ल चलिए बात करते हैं शुंग वन्स ठीक है तो चलिए अब हम देखिए कहा जाता है कि मौरे वन्स के पतन के बाद मौरे वन्स का अंतिम राजा का उन था बिहद्रत मौरे वन्स के पतन के बाद शुंग वन्स की सत्ता जिसने स्थापित किया उसे पुश्यमित्र शुंग कहा जाता है उसका नाम क्या है पुश्यमित्र शुंग नाम है ठीक है कहा जाता बच्चों इसका नाम पुश्यमित्रिशूंग है पुश्यमित्रिशूंग एका मात्य अधिकारी था जिसने बिहद्रत की हत्या करके इस वंस की क्या क्या अन्यू डाला और ये जातिका क्या है ब्राम्हण है मना जाता है कि जातिका क्या है ब्राम्हण पुष्यमित्र सुंग जातिका क्या था? ब्रामण था तिगे? और कुछ इतिहासकारों का ऐसा मनना है कि पुष्यमित्र सुंग को इस राज की अस्थापना करने में कही ने कही ब्रामण जातिका समर्थन भी प्राप्त हुआ और ऐसा इसने इसलिए क्या क्योंकि ब्राम्भणों की बिशारधारा या ब्राम्भणों का समर्थन को श्मित्र सुंग ने क्यों लिया इसलिए भी यह सही लगता है क्योंकि ब्राम्भण कही निकही मौरेवंस में क्या था उपेचित था अगर आप देखे तो मौरे मंस में समराट असूक ने ब्राम्हणों के विशेशाधिकार को क्या किया था समाप्त कर दिया था और ब्राम्हणों के न किवल विशेशाधिकार को उसने समाप्त किया बलकि दंड के समता और व्योहार के समता के सिध्धान को उसने लागू किया था यानि शदियों से यानि कई सव वर्षों से चली आ रही परंपरा को उसने क्या किया था बदल दिया था अपने यहां तक की पुरुहित के पद को समाप्त कर दिया था तो कुछ इत्यासकारों का यह मानना है कि यह बर्ग जो है कही ने कही मौरिशामराज्य में रहा और जिसकी वज़य से यह नाराज भी था और उस नाराजगी का फाइदा उठाया किसने पुष्यमित्र शुंग ने उसी तरह जैसे मुहम्मद बिन तुगलक से नाराज मुस्लिम समधाय का लाब उठाया था किसने फिरोश साथ तुगलक ने और कही ने कहीं उसने भी तुष्टी करण की नीती अपनाई थी और यहां पर फिरोश साथ यहां पर पुष्यमित्र सुंग ने भी तुष्टी करण की नीती अपनाई तुष्टी करण की नीती का मतलब होता है कि जब आप किसी एक बर्ग विशेश को खुश करते हैं दूसरे के आधार पर यानि कि इसी एक बर्ग विशेष्ट को नाराज करके दूसरे को आप खुश करते हैं अपने व्यक्तिकेत लाभ के लिए बासमजरेंग ने तो वहां ये जरूरी नहीं होता कि आपकी विशारधारा भी वैसी ही हो बासमजरेंग ने जैसे मेरे कहने का मतलब है कि यहां पर अगर ब्रा प्राफिट के लिए पुलिटिकल लाभ के लिए कहीं ने कहीं इस समुदाय का उसने क्या किया मने शहयोग लिया इसी को तुष्टी करण नीद कहा जाता है लेकिन यह लाभ जो है वह बाउत धर्म के बिरोध के आधार पर जब दूसरे समुदाय का हम सहयोग प्राप्त करत तो इसे हम तुष्टी करण की नीद कहते हैं और इस तरह की विवस्ता आपको फिरोध शातुगलक के समय भी दिखाई देगी और इस तरह की विवस्ता हम औरंग जेप के समय भी देखेंगे लेकिन यहां पर हम आपको दिखाएंगे कि वास्तों में पुष्श्यमित्र सुंग जो है इस तरह का नहीं था ठीक है लेकिन यहां पर कुछ लोगों का स्टेट्मेंट है जैसे जात की ही बात अगर की जाए तो सामान रूप से यह माना जाता है कि पुष्यमित्र सुंग जो है ब्रामःजात का था लेकिन कुछ लोगों ने अपने अस्तर पर इसका अलग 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 vegetable किया है कि कुछ लोगों जैसे पार्शिक महोदें इसे पार्शी कमानते हैं पार्शी क्यों मानते है क्योंकि इसके नाम में मित्र लगा हुआ है जो पार्शी समुदाय से जुड़ा हुआ शब्द है इसलिए उन्हों ने ये कह दिया कि नहीं ये पार्शी समुदाय से है बास समझ रहे हैं तो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग statement दिया है जैसे कालिदास ही पुश्यमित्र सुंग को बैंबिक बंस का बताते हैं कालिदास किसका बताते हैं बैंबिक बंस का कालिदास इसे बैंबिक बंस का बताते हैं ठीक है ये कालिदास का मानना है ठीक है इसके बाद आप देखें तो कहा जाता है पार्शिक पार्शी के एकितियासकार हैं ये इसे पार्शी समुदाय का मानते हैं तो सब तो ने अलग-अलग अपना interpretation किया है लेकिन मूल रूप से आपसे पूछा जाए कि पुष्यमित्र किस समुदाय का था तो आप कहेंगे ये ब्रामः समुदाय से था बच्चों ब्रामः समुदाय से था अब देखिए कहा जाता है पुष्यमित्र सुंग ने जिस राजवन तक आप देखें, तो जरू तक मौरी वंस रहा, मौरी वंस के समय बहुत धर्म, राजास्रे के रूप में था, बहुत धर्म का विकास हुआ वहाँ पर. एक तरह से देखें, तो कहीन-कहीं बैदिक धर्म का पतन का दौर चल लहा था. हर एक वंस से लेकर यानि विम्बसार के समय से लेकर अशोप के समय तक अगर आप देखें तो कहीं न कहीं बहुत धोर जैन धर्म को ही बिख्षित होने का आउसर मिल रहा था यानि जितने भी महाजनपत थे या जितने भी उस ततकालीन समय में राज्य थे सबने उस समय के विख्षित होते हुए धर्म को मानिता परदान किया या उनको सहारा दिया या विख्षित होने का आउसर दिया किसी ने भी प्रगत मने अवनत के दौर में जा रहे यानि कही नि कही जो आपका बैदिक धर्म था इसका पतन हो रहा था इस पतन होते हुए धर्म को किसी ने सहारा नहीं दिया था लेकिन मौर्य वंस के पतन के बाद सुंग वंस पहला ऐसा वंस आपको दिखेगा जिसने ब्रामण धर्म को राजा स्रे दिया इसलिए इस डियूरेशन को यानि इस मौर्य उत्तर काल के फेज को हम बैदिक धर्म का पुनर जागरन काल कहते हैं कि यह यहां पर वैदिक धर्म को फिर से बिख्षित होने का आउसर क्या हुआ प्राप्त हुआ यानि इक बार पुनर जो है बिख्षित होने का आउसर प्राप्त होता है यहां यह जरूर है कहा जाता राजनीत जो है इस दोर में बेहत कमजोर दिखती है यहां राजनीत का जो तक्तो है वो बेहत कमजोर है इसलिए हमिशे अंधकार युग भी कहते हैं तो मौयोत्तर काल के दो नाम हमने बताए एक बैदिक धर्म के पुनट जागरण का काल दूसरा जो हमने बताया वो है अंधकार कायू ठीक है तो चलिए कहा जाता है कि शुंग बंस में कुल दस राजा उन्हें शासन किया और टोटल एक शव बारह वर्षों तक इनका राज्य संचालित हुआ तो हम ये देखते हैं कि मौरे वंस के विशय में हमें जानकारियां कहां कहां से प्राप्त होती है यानि रिशोर्स क्या है जिसके दारा हम मौरे वंस को जान सकते हैं ठीक है मौरे वंस के विशय में जानकारी का आधहार क्या है ठीक है बच्चों तो चलिए रिशोर्स देखते हैं यानि देखे मेंस हो या प्री हो सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी होता है कि किन रिशोर्स के आधार पर यानि किन शुरोतों के आधार पर इस वंस को आप पढ़ने जा रहे हो यानि सबसे पहले ये पता होना चाहिए, कि जो बाते हम जानने जा रहे हैं, या सीखने जा रहे हैं, उसका बेश क्या है? यानि उसका स्रोत क्या है? किस बेश पर आप इस बन्स का अध्यन करेंगे? तो सबसे पहले हम देखेंगे सुंग वन्स के जानकारी का सुरोथ तो सुरोथ कितने प्रकार के होते हैं? सोड साफ हिस्ट्री कितने टाइप की होती बच्चों? मून रूप से दो प्रकार और अन्यथा कुल कितना? तीन प्रकार पहला आर्केयोलोजिकल रिशोर्स दूसरा लिटरेचर यानि साहित तीसरा विदेशी ब्यूरन यानि जो विदेशी आत्री भारत आए उनके द्वारा जो जानकारी दी गई अपने शाहित में अपने लिटरेचर में वो भी भारत के इतिहास को जानने का एक क्या है? तो उबरार अगर आपसे पूछा जाए कि शरूत कितने प्रकार के होते हैं तो आप कहेंगे कितने तीन यानि पहला पुरा तत्विक शरूत आर्केयोलोजिकल रिसोर्स पहला क्या है? पूरा तत्विक्ष्रोद, आर्केयलोजिकल रिसेर्शेज, पूरा तत्विक्ष्रोद, दूसरा क्या है, साहित्तिक्ष्रोद, तीसरा क्या है, विदेशी विवरण, विदेशी विवरण, विदेशी विवरण मतलब होता बच्चों, जो विदेशी आत्री बाहर से आए, जैसे वेन्शांग है, मेगस्तनीज है, बहुत सारे विदेशी आत्री आए थे, तीक है, और इन्हों ने जो किताबे लिखी, चाहे वो इंडिका हो, चाहे स्यूकी हो, व बहुत सारी बाते पता चलती है, तो ये साहित भी हमारी जानकारी के क्या है, एक माध्यम है, तीक है, साहित, आप देखे, लेकिन चुकि यहां भी क्या है, साहित ही है, यहां भी क्या होता है, साहित है, यानि जो विदेशी आत्री भारत के उपर साहित का निर्मान किये है, वो साहित्य हमारी जानकारी के माध्यम है और ये भी साहित्य है तो कहीं कहीं आप देखेंगे कि दो ही रिशोर्स आपको देखेगा यानि पुरा तात्विक श्रोत और साहित्य श्रोत क्यों दिखता है इसलिए क्योंकि यह साहित्य इसमें क्या हो जाता है इंक्लूड हो जात तो पुरा तात्विक स्रोत में आपको मैं सुरू की क्लास में बता चुका हूँ कि कौन कौन से स्रोत इसमें आते हैं, ठीक, तो अब हम देखेंगे इसमें अविलेक, स्क्रिप्ट कौन कौन सी है, जो हमें कही न कही सुंगवन्स के भी से में जानकारी देती हैं, ठीक है, तो अयोध्या अभिलेग ये most important script है इससे हमें एक जानकारी मिलती है वो है अश्रमेधियग और ये बहुत पूछा गया है और ये धन देह काउन है ये अयोध्या का क्या है प्रांतपती था बच्चो गवर्नर था उस समय ठीक है और दूसरा जो है कहा जाता है कि दूसरा है आपका भरहूत अभिलेग इसी को भरहूत इस्तूफ भी कहा जाता है क्योंकि जो भरहूत इस्तूफ है उसकी बेमने जो रेलिंग है जिसको आप रेलिंग कहते हैं उसका निर्मान किस ने किया था पुष्रमित्र सुंग ने किया था तो उस पर लिपी का अंकन भी है तो वो जानकारी का एक माध्यम बनता है तीक है अब देखे ये तो हो गए आपके क्या पुरा तात्विक स्रोत में दो ही आते हैं बच्चों तीक और साहितिक स्रोत में कौन कौन से हैं साहितिक स्रोत में आपका पुराणों में दो पुराण है, एक मतश्य पुराण, दूसरा विश्डू पुराण, तीशरा मालविकागनि मित्रम, मालविकागनि मित्रम आप पता है किसका गरंत है बच्चों, कालिदास का, मालविकागनि मित्रम ये कालिदास का नाटक है, ये भी हमारी जानकारी के एक बहुत बड़ा स्रोत है, इसके बाद महाभाश ये पतंजली की रचना है, और आप जानते हैं कि पतंजली इसी पुष् स्प्रेशुंग के दरबार में रहा करते थे तीसरा गारगी शैहिता गारगी शैहिता इसके बाद बहुत गरंथ दिब्यावदान इसके बाद श्री अवदान कल्पमाला अवदान कल्पलता अवदान कल्पलता ये आपके साहित्य हैं जिनसे हमें मने इश्वन्स के विशय में जानकारी प्राप्त होती इसमें एक और जो है सबसे मौतपूर है वो है बच्चो मनुस्मृति मौनुश्मृति भी कब की है मौर्योत्तर काल की है मौनुश्मृति ठीक है इसको भी ध्यान में रखिएगा तो ये literature है जिनसे हमें कही ने कही सुंग बंस के विशे में जानकारी प्राप्त होती है अब देखिए एक और है विदेशी बियोरण में तो विदेशी बियोरण में कौन आता है हेलियोडोरश आता है हेलियोडोरश हेलियोडोरश ठीक है तो हेलियोडोरश को यहां रखिए और इसका जो अभिलेक है वो है गरूर अस्तंब गरूर अस्तंब को इसमें रख लीजिए अभिलेक वाले में क्योंकि इस ने गरूण अस्तम के अस्थापना किया था ना विदिशा में तो इसको इसमें रख लीजिए गरूण अस्तम ठीक इसको आप लोग नोट कर लीजिए दिखाई देर आप लोग को बेरे गुड़ बच्चों आप अपने संख्या को इंक्रेज करिए बहुत अच्छी बात है बच्चों आप इसको 100 के उपर कर सकते हैं मेरी आवाज अगर बच्चों आप तक पहुच रही हो तो आप थोड़ा सा अगर इफट करें तो यह इसको और 100 के उपर जा सकता है चलिए अब हम देखे इसको आप इसक्रिप्ट इसको बना लिजे अब हम बात करेंगे किसके विशा में पुष्मित्र सुंग के विशा में तो पुष्मित्र सुंग की चर्चा करते हैं बच्चों पुष्मित्र सुंग पुष्मित्र सुंग अब देखिए, कह जाता है कि पुश्मित्रशूंग के समय इसके राज की सीमा को ज़रा देखिए कहां तक इनका राज विश्तारी था देखिए, इस समय ये जो उत्तर पश्im का छेतर है, यहां पर हिन्देवन सास्कों का अक्र्मण होगा और हिन्देवन सासक का अभिये मुल्ले करते हैं, कैसे फटा चलता है कि हिन्देवन सासकों का अक्र्मण इसके समय हुआ था अब देखिए ये मगध है मगध में ये मगध है वच्चों ठीक कहा जाता है कि शुंग वंस के समय इस मगध राजवंस में पुश मित्र शुंग की सत्ता यहाँ पर आई यहाँ पर सुंग वंस अस्थापित हुआ यहाँ पर कौन सा वंस आया शुंग वंस आया ठीक तो सुं कनिस के समय भी दो राजधानियां थी, मौर्य उत्तर काल में आप देखेंगे, दो राजधानियों का दोर चलेगा, तो एक राजधानी तो वही थी जो मौर्यों के समय थी, और वो है पाटिल पुत्र, दूसरी राजधानी है विदिशा, दूसरी राजधानी है विदिशा, अब देखिए, कहा जाता है कि यहाँ पर शासन में काउन है पुष्य मित्रशुंग जिस समय पुष्यमित्रशुंग यहाँ पर सत्ता में आया। उस समय जो बीदिशा है, बीदिशा मद्द पदेश्वंपड़ता है, यह यमपी में है बीदिशा, बीदिशा में गवर्नर बनाया था इसने किसको अगनी मित्र को अगनी मित्र जो है बीदिशा में क्या था गवर्नर था और यह जो उत्तर पस्चिम छेत्र है यह वाला जो छेत्र है यहाँ पर वशुमित्र यहाँ पर वशुमित्र गवर्नर था यहां पर बच्चों वशुमित्र क्या है गवर्नर है और वशुमित्र जो है अगनी मित्र का लड़का है और करम में यह चौथे करम का राजा है अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले जो राजा बनता है वो कौन है पुश्यमित्र ठीक है पुश्यमित्र के बाद जो है अग उद्ध्या है साकेत, यहाँ पर धन देह, धन देह गवर्नर था, ठीक है, यहाँ पर धन देह गवर्नर था है उद्ध्या में, यहाँ पर बिदिशा में अगनी मित्र गवर्नर था, यहाँ पर वशुमित्र गवर्नर है, ठीक, यानि कहने का मतलब है कि कहीं ने कहीं, यह वाल ये इनके राज्य की शीमा है ठीक है ये यहां से ले लिजे पूर्वी बिहार तक का छेतर है और इसको ऐसे ले लिजे यही आपके सुंगमंस की सत्ता थी लेकिन इसमें भी हस तक छेफ होता रहा है और एक समय ऐसा आएगा कि मतुरा तक का छेत्र जो है बैक्ट्रियन सासकों के अधीन चला जाएगा लेकिन जहां तक बात पुश्यमित्र सुंग के समय की है पुश्यमित्र सुंग के समय यहां पर क्या हो जाते हैं पराजित हो जाते हैं तो थोड़ी सी चर्चा हम पुश्यमित्र सुंग के विशय में कर लेते हैं। कहा जाता है बच्चों पहले हम पुश्यमित्र सुंग के समय की राजनेतिक चर्चा करेंगे। ठीक है? चस्मा देना? पहले हम पुश्मित्र सुंग के समय की राजनेतिक कंडिशन देखते हैं किनके समय की राजनेतिक इसकती क्या है उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं देखें पुश्मित्र सुंग के समय के विशय में ये कहा जाता है कि जब पुश्मित्र सुंग राजा बना तो राजा बनने के समय इसके समय यवन आक्रमन होता है कौन सा आक्रमन हुआ यवन आक्रमन यवन कौन है वच्चों ये हिंद यवन ही है इसकी जानकारी का वेश क्या है इसकी जानकारी हमें कहां से मिलती है इसकी जानकारी हमें मिलत कालिदास के माल विकाग निमित्रम से मिलते हैं ये तीन ऐसे गरंथ हैं जो हमें इसके आकर्मन की जानकारी देते हैं और इसमें सबसे बहतर जानकारी जो हमें प्राप्त होती है वो होती है गारगी सहिता से तो गारगी सहिता में क्या कहा गया है गारगी सहिता में कहा गया है कि यमनों ने भारत के देखे जो गारगी सहिता गरंथ है बच्चों गारगी सहिता में कहा गया है कि यमनों ने पुश्मुत्र सुंग के राज परा कर्मण किया और इन्हों ने साकेत पांचाल मतुरा और कुशुम धज नाम देखे, साकेत, साकेत, पानचाल, मतुरा, कुशुम ध्वज, ये कुशुम ध्वज काउन है, कुशुम ध्वज मतलब है, पाटली पुत्र, ये पूछा गया है कई बार इस्टेट कमीशन के एकजाम में, कि कुशुम ध्वज क्या है, पाटल पुत्र को कुशुम ध्वज कहा गया, अब आप सुचो, ये देखो बच्चों, गारगी सहिंता में ये कहा गया, कि यवनों ने साकेत, पानचाल, मतुरा, कुशुम ध्वज तक के छेतर को जीता, यानि ये रहा आपका पाटल पुत्र, यानि कही निकही यवनों ने इनके रहधानी तक के भूभाग पर क्या कर लिया, अधिकार कर लिया, ठीक है, तो अब आप सोचिए, कि यह बात कितनी सच है, दूसरी चीत, पहली बात ये बात गारगी सहिता में आती है, इसके बात जो महाभास से है, महाभास से कहता है, कि यवनों ने साकेत और माध्धिमिका को जीता या महाभास से में क्या जानकारी मिलती है साकेत और माध्धिमिका तो माध्धिमिका मतलब होता है बच्चों चितोड माध्धिमिका जिसको वो कहता है माध्धिमिका मतलब है चितोड माध्धिमिका मतलब है चितोड और आप जान इसका मतलब हुआ बच्चों कि अगर हम पतंजली के महाभास की माने तो पतंजली के महाभास के अनुसार यानि ये छेत्र ये छेत्र और ये छेत्र साकेत माने अयोध्या साकेत मतलब अयोध्या और राजपुताना माने ये छेत्र यानि इनकी सीमा यहां तक है ठीक है इनकी सीमा यहां तक है अब कालिदास ने भी कहा है कि यमनों ने आक्रमन किया था यानि तीन गरंथों से हमें यमन आक्रमन का उलेख मिलता है लेकिन इसमें यह भी कहा गया है यह भी उलेख मिलता है कि कहा जाता है कि वशुमित्र जो इन जब तक ये यहां का governor है तब तक ये इसकर अंदर नहीं गुस पाये हैं बासमजरेशने नहीं.. तो इसका मतलब है कि ये जो क thereafter हुआ पुश्यमूत्र शूंग के समय हने वाले इवान आकरमर को वशुमित्र ने क्या-क्या विफल कर दिया तो प्रस्ण ये खड़ा होता है कि इसका मतलब गारगी साहिता में जो बात कही गई ये वो गलत है नहीं, गलत नहीं है वो बात किसी अन्य राजा या इसके वशुमित्र के बाद पुष्यमित्र सुंग के बाद वह किया गया आकर्मन रहा होगा पुष्यमित्र सुंग के समय कही ने कही ये बाद गलत है क्योंकि उसके समय तक ये राज्य जो है सुंग राज्य के क्या थे अधीन थे और इसका प्रमाड़ी करण यह है क्योंकि पुश्मित्र वसुमित्र ने यवनों को सिंधनदी के तट पर क्या किया पराजित किया तो जब यहाँ पर यवन पराजित हो गए तो ये इंट्री नहीं कर सकते इसका मतलब हुआ कि अगर वो मतुरा तक के छेतर या पाटली पुत तक को जीते तो वो कहीं ने कहीं पुश्मित्र सुंग के बाद रहे होंगे अब देखिए कब रहे होंगे कहा जाता है कि पुश्मित्र सुंग और अगनी मित्र के बीच भी एक सासा काता है जिसका नाम है सुजेष्ट जिसका नाम है बच्चों सुजेष्ट थे क्यों क्यो उते क्रम में ये तभी होगा जब नंबर एक इनको लिया जाए और नंबर दो इनको लिया जाए नंबर तीन अगनी मित्र को लिया जाए और नंबर चार वसुमित्र को लिया जाए तो ये जो राजा है इनकी कोई राजनेतिक उपलब्धी दिखाई नहीं देती बस नाम मात् कहीं ने कहीं आक्रमन हुआ हो ठीक है तो यह राजनेतिक चीज है और ऐसी कोई भी राजनेतिक उपलब्धी पुश्यमित्र सुंग की नहीं है जिसके बारे में आप कह सकें कि नहीं यह एक योग्यसासक की पहचान है ठीक दूसरी जो बात की जाती है कहा जाता है कि जो धन द अउध्या का गवर्नर है धन्दे धन्दे का अविलेख है जिसे कहा जाता है अउध्याविलेख धन्दे के अउध्याविलेख में यहाँ पर इस अविलेख में यह उलेख मिलता है कि पुश्यमित्र सुंग ने क्या किया था दो अश्यमेध यग किया था तो इस यग्य से ये पता चलता है कि ये ब्रामर धर्म उलंभी है. क्योंकि यग्य का संपादन बच्छो ये मूल रूप से ब्रामर धर्म की परंपरा में काउन किया जाता है, तो यह जो यज्य हुआ है, उस यग्य में ये कहा गया है कि यहाँ परपुश्यमित्र सुंग ने अपने पुरोहि पतनजली पूरोहित के पतनजली पूरोहित महा मने किसके पुश्मित्र सुंग के तो पुश्मित्र सुंग के समय पतंजली ने ही पुरोहित के पत्पर रहते हुए दो अस्मिध यग्यों का संपादन किया जिसकी जानकारी हमें अयोध्या अभिलेक्षे प्राप्त होती है जो इनके गवर्नर धन देह का था ठीक है कहा जाता है कि जो पुश्मित्र सुंग है वह न केवल पुरोहित है बलकि इनका गुरू भी था बलकि इनका गुरू भी था कहा जाता पतंजली को सेशनाक का अवतार बाना गया है इन्हों ने एक बड़े ही महान गरंत की रचना किया था जिसका नाम है महाभाश और महाभाश ये बच्चों क्या है ये मूलू रूप से एक व्याकरण ग्रंत है जो किसके उपर लिखा गया है जो पाणनी की अश्टाध्याई नाम ग्रंत पर लिखा गया है तो पाणनी की जो अश्टाध्याई है वो भी एक व्याकरण ग्रंत है और पतंजली का जो महाभाश्य है वह भ दरह हम बात करते हैं इनके धार्मीक बिचारधाराइकी ठीक है इनके धार्मीक बिचारधारा की हम एक बात और बता दें कहा जाता है 184SV में 184 बी में इनके समय बीदर्व का युद्ध हुआ था, बीदर्व आप जानी रहे कहा है, बीदर्व आपका पड़ेगा बच्चो गुजरात में, सायद गुजरात में ही पड़ेगा बीदर्व, थोड़ा सा डाउट हो रहा है लेकिन गुजरात में ही है। ठीक है, काज़ाता है 184 इस भी में बिदर्व पे इस ने आक्रमन किया था, ठीक, और उसे बिदर्व का युद्ध करते हैं, उसे क्या करते हैं, यहां पर इन्हों ने यग्जशेन नमक एक राजा था, जिसको इन्हों ने पराजित किया, यह नहीं पराजित किये थे, बिशि उसी ने यहाँ पर इनको पराजित कर दिया था इस 184 में हुए युद्ध को हम क्या करते हैं बिदर्व का युद्ध करते हैं यहाँ पर राजा कौन था यग गिशेन था यहाँ पर राजा यग गिशेन था जिसे इनका सेनापती बीर शेन पराजित कर देता है तो राजनेतिक उपलब्धियों के तौर पर शिर्फ यही एक दो उपलब्धिया इनकी दिखाई देते हैं अब जरा हम बात करते हैं इनको इनके धार्मी विचार धारा की जो इंपोर् इनके धार्मी विचार धारा की चर्चा हम करते हैं जो इंपोर्टेंट है ठीक है चलिए देखिए पहले हमने आप से कहा था बच्चों क्लास में कोई दिक्कत तो नहीं है न आप लोगों को हमने कहा कि कम से कम हंडेट को उपर करिए पंकत जी करनाटका कैसे होगा बच्चा डेविल सिंग डेविल आप जो है अब बिदर्ब के बारे में बात कर रहे हूँ मैं समझ नहीं पाया चलो ठीक कोई बात नहीं ठीक है चलो आप लोग आपस में बात करो ठीक ठीक पढ़ते रहो चले तो देखिए अब हम बात करेंगे पुश्मित्र सुंग की धार्मिक बिचार धारा की कहा जाता बच्चों पुश्मित्र सुंग ब्रामण समुदायसे थे ब्रामण जातिके थे और कहीं ने कहीं निवडाला तो समस्या यहां पर थी कुछ लोगों का ये कहना है कि ये ब्रामण धर्म के क्या थे बहुत धर्म के क्या थे बिरोधी थे जैसे दिव्यावदान एक गरंथ है आप जानते होंगे दिव्यावदान एक गरंथ है दिव्यावदान गरंथ में ये कहा गया है दिव्यावदान गरंथ में ये कहा गया है इस गरंथ में एक इस्टेटमेंट आता है जिसमें ये कहा गया बच्चो कहा जाता है कि जब पुश्मित्र शुंग ने लोगों से असोक की प्रशिद्धी के बारे में पूछा कि आखिर असोक इतना फेमस कैसे था असोक इतना फेमस कैसे था तो लोगों ने कहा कि उसने बहुत सारे इस्टूपों का निर्मान कराया इसकी वज़़े से वो फेमस था तो कहा जाता है कि इसने क्रोध में उन 84,000 इस्टूपों को क्या किया नश्ट कर दिया कहा जाता है कि आसोक द्वारा निर्मित जो 84,000 इस्टूप थे उन इस्टूपों को क्या करता है नश्ट कर देता है और आप जानी रहें इस्टूप क्या है इस्टूप जो है बहुत धर्म के क्या है प्रतीख है बच्चों इस्तूप क्या है? ये बहुत धर्म के प्रतीख है बहुत धर्म के क्या है? प्रतीख है इस्तूप ये इस्तूप क्या है? बहुत धर्म के प्रतीख है 84,000 इस्तूपों का क्या करता है? नुक्सान करता है लेकिन अगर हमें ये मान ले चलिए अभी और बात कर लेते हैं अगर ये मान लिया जाए इसका मतलब हुआ कि इस बिचारधारा से ये लग रहा है कि इसने कही ने कही बहुत धों को क्या क्या नुक्षान पहुचाया यानि बौध बिचारधारा को छती पहुचाता है इसके एवज में एक statement और दिव्यावदान में दिया गया है दिब्यावदान में ये भी कहा गया है कि जो कुकुट राम बिहार है जो पाटिल पुत्र में था कहा जाता है कि इसमें ये भी कहा गया कि पाटिली पुत्र के पाटिल पुत्र में इस्थित कुकुट राम बिहार को क्या करता है? ठीक है, पाठिल पुत्र में इस्तित कुटकुट रम्बिहार को क्या करता है? नश्ट कर देता है, और इसके बाद जी आर सर्मा, जिनका पूरा नाम गौबर्धन राज सर्मा है बच्चों, उन्होंने ये स्टेट्मेंट दिया है, जी आर सर्मा का कहना है, और आप समझ लीजिए ये जियार सर्मा बहुत ही फेमस इतिहास कार रहे खास तोर से प्राचीन इतिहास के छेत्र में आपके इलहावाद इन्युवस्टी में एंसें डिपार्टमेंट की अस्थापना इन्हों नहीं किया था और अपने समय इन्हों ने प्रधान मंत्री जव तो एक बहुत बड़े प्रसनालिटी थे जीयार सर्मा बहुत बड़े विद्वान थे इन्होंने ये कहा कि पुश्मित्र शुंग क्या करता है कौशामबी के घोस्ता राम विहार को क्या करता है आग लगा देता है इनका ये कहना है कि जो कोशामबी में गोश्ता राम बिहार है कोशामबी के गोश्ता राम बिहार को आग लगा देता है तो इन स्टेटमेंटों से देखिए हमने तीन स्टेटमेंट आपके सामने रखा जिससे कही ने कही इसकी विचारधारा का पता लगता है और इन तत्थों से यही जानकारी हमको प्राप्त हो रही है कि कही ने कही ये बहुत धर्म के लिए क्या है एक बहुत बड़ा च्छतिक रचना है जिसका नाम है आवदान कल्पमाला छेमेंद्र की एक रचना है बच्चों छेमेंद्र छेमेंद्र आप जाने रहें कस्मीर के थे छेमेंद्र की एक रचना है आवदान कल्पमाला आवदान कल्पमाला इस ग्रंथ में इन्हें बौधों का संहारक कहा गया है इस ग्र बाउध्धों का क्या कहते हैं संहारक कहते हैं अब आप सोचिए हमने आपको कई स्टेट्मेंट दे दिया इन स्टेट्मेंटों से आपको ये पता लग रहा हुगा कि कहीं ने कहीं ये बाउध्धर्म का क्या है कट्टर विरोधी है बाउध्धर्म का क्या है कट्टर विरोध है अब हम बात करते हैं पी ए यह ही था क्या वास्तों में आप पुषण अ कि अंकित कुमार जी, दिनेश जी, प्रिया जी, बच्चों, बेरी गुड, बच्चों, हंडेट के उपर कर दो इसको, हंडेट के उपर कर दो एक बार, आप लोग कर सकते हो, कर सकते हो, बटा आप लोग, चलिए, आप देखिए, मैंने कहा कि इन तत्यों से, इन स्टेट्मेंट से ये लगता है, कि ये बहुत धर्म का क्या था, बिरोधी था, लेकिन अब हम कुछ आप बातें आपको बताने चलना, जिससे ये लगेगा कि नहीं, इस तरह से नहीं था, ये radical thought जो है, नहीं रहा होगा उसका, अब देखिए, अब हम बात करते हैं, कहा जाता है कि, जहां तक बात जो है, बौध्धों की है, तो बौध्धों की विशय में, दिव्यावदान में एक statement और आता है, जिसमें ये कहा गया था, कि पुश्मित्र सुंग ने अपने राज जे में एक केस ने घोषना किया था, उस घोषना में इसने कहा था, कि अगर कोई व्यक्ति जो है, किसी बहुत भिक्षु का सर काट कर लाता है, तो हम उसे सव दिनार, दिनार थी, मुद्रा थी, स्वन मुद्रा थी, उसे हम सव दिनार उपहार देंगे, अब भई, इस तो फिर ऐसा इस स्टेटमेंट उसने क्यों दिया, सचाईस में ये थी, आप जानते हैं, यवन आकर्मन हुआ इसके राज्य में, यवन आकर्मन हुआ, बहुत ध्यान समझना, बहुत conceptual बात बता रहा हूं वच्चों, बहुत ही conceptual बात बताने जा रहा हूं, कहा जाता है यव बौध बिरोधी बिचारधारा परिश्टितियों के वस इसने किया था यानि जो मने उस समय की जो पुलिटिकल कंडिशन थी उसका लाभ उठाने के लिए इसने दिखावे के रूप में अपने को बौध बिरोधी दिखाया और ब्राम्हनों का समर्थन इसने हासिल किया उस ब कि हम कम से कम साव दिनार उसे देंगे जो बौध बिच्छु के सर काटके लाएगा तो उसने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि उसका ये मानना है कि कुछ जो बौध बिख्छु थे जो इसके बिरोधी हो चुके थे वो जाकर इन यवनों से क्या थे मिल चुके थे यानि इन कहीं नि कहीं हर सभ्यता हर समाज और हर संस्कृति में द्रेश द्रोह के नाम पर शब्षी बड़ा दंड दिया जाता है तो यहां पर अगर पुष्यमित्र सुं। इस तरह का स्ट्रेटमेंट देता है तो राज के बिरोध में जाने वाले को या राष्ट के बिरोध में जाने वाले को बर्तमान में भी एक कठोर दंड का प्रावधान है और उस समय भी उसने कठोर दंड के प्रावधान का मने कठोर दंड का प्रावधान किया तो यहाँ पर हम उसे गलत नहीं ठारा सकते इस बे देखे तो इससे ये बात होती है अगर वो बौध्ध विरोधी होता तो कहा जाता है कि उसके राज्य में उसके राज्य में बौध्धों को यानि बौध्ध मतावलंबियों को यानि बौध्धों को प्रशासन में क्या किया गया था शामिल किया गया था प्रशासन में सामिल क किया गया था उसने अपने प्रशासनिक बर्ग में बाउध्धों को क्या किया था सामिल किया था अब आप सूचिए कि अगर वह मूलत है अगर वो वास्तों में बंधिरोधी होता तो क्या वो भॉद्धों को अपने परसासन मेरे सामिल करता कभी नешь करता ठीक है दूसरी बाई अगर वह वास्तों मेरane chu−r 84 अजार इस्टूबं को नश्ट किया होता 84000 इसी जार इस्टूफों दोड़ा होता, तो सांची इस्टूप और भरहूथ इस्टूप की रेजिंग का निर्मान वो ना करता। पासमजरीने कहा जाता कि भरहूथ इस्टूप और सांची स्टूप की रेलिंग का जो निर्मार है, वो पुश्मित्र सुंग के दौरा किया गया है भरहूत एवं साची की रेलिंग का निर्मार किस ने किया है पुश्यमित्र सुंग ने किया अब आप सूचिए कि अगर वो बहुत विरोधी होता तो क्या इस तरह का प्रावधान उसके समय दिखाई देता या इस तरह का निर्मार वो अपने समय करता लगता है कि नहीं कहीं ने कहीं जो है हमारा जो इंटरपटेशन है इसकी धार्मी विचारधारा को लेकर वो क्या है गलत है वो बहुत बिरोधी नहीं था बलकि राजनैतिक लाव के लिए उसने बहुत धों के बिरोध में कुछ ऐसे प्रावधान कियो होंगे या अपनी व पुष्मित्र शुंग के बाद एक अविवस्था जैसी कंडिशन इसके राज्य में दिखाई देती है उसमें उस समय राजा कौन बना यजिष्ट राजा बना था जिसकी चर्चा हमने अभी आपके सामने किया उसके बाद अग्निमित्र राजा बनता है इसके बाद देखे पुष्मित्र शुंग के बाद जो लोग भी राजा बने उसमें कोई बहुत ज्यादा योगदान नहीं रहा है लेकिन अग्निमित्र के बिशे में आपको थोड़ा बता दू मैं अगनी मित्र कहीं कहीं ये भी कहा जाता है कि पुश्य मित्र सुंग के आठ बेटे थे जिसमें उसने अपने सामराज्य को क्या किया था बांड दिया था तो अगनी मित्र जो है एक योगिस आ सकता इसकी दो पतनिया थे धारणी और इरावती इसकी दो पतनिया थे धारणी और इरावती धारणी और इरावती ये दो पतनिया थे इसके कहजाता इसी के उपर कालिदास ने एक नाटक लिखा है कालिदास ने एक नाटक लिखा है मालवी कागनी मित्रम इस मालविकागनी मित्रम में बच्चों इस मालविकागनी मित्रम में दो लोगों की प्रेम कहानी दिखाई गई है एक तरब प्रेम कर रहे हैं काओन अगनी मित्र है और दूसरे राजकुमारी मालविकागनी मित्रम एवं राजकुमारी मालविका के विश्य में यहां पर दिखाने की कोशिश किया है यानि 이 दोनों की प्रेम कहानी दर्शाई गई है इसका मतलब तीशरी पत्णी कौन थी? मालविका थी इस से भिवाभी किया था इनोंने तो तीशरी पत्णी इनकी मालविका होती है इसके बाद अगनिमित्र का कोई राजनेटिक योगदान नहीं है अगनिमित्र के बाद रा वनों को पराजित किया यह वनों को बच्चों इसने क्या किया था पराजित किया था लेकिन कहा जाता है कि यह बेहद बिलाशी प्रवित्तिका हो गया यह हमेशा नसे में रहने लगा एक बिलाशी प्रवित्तिका हो जाता है जिसकी वज़ा से इसी के कर्मचारी ने इसकी क्य कर दिया था हत्या कर दिया था तो इनकी क्या हो जाती है हत्या हो जाती है ठीक किसकी वशुमित्र की वशुमित्र की बच्चों क्या हो जाती है हत्या हो जाती है ठीक और इनके बाद जो राजा दिखते हैं वो राजा किसी योग नहीं थे उनकी कोई राजनेटी को पलब्धी थी नहीं थी और धिरे धिरे अब देखेंगे सुम्गत्र जो है वो पतन की तरफ जाना शणू हो जाता है कहा जाता है कि वश्यूमित्र के बाद जो है राजा बनता है कौन आन्धरक इनके बाद राजा बनते हैं आन्धरक अंद्रक के बाद बच्चों, पुलिंद, पुलिंद के बाद यहां पर एक मिशोर है, पुलिंद के बाद नहीं आदा रहा है, पुलिंद के बाद नहीं आदा है, इसके बाद जो है बजरपती है, फिर धन भूती है, फिर भागभद्र है, भागभद्र इंपोर्टेंट है ब वज्र भूति, धनी भूति, इसके बाद भाग भद्र और देव भूति, देव भूति इश्वंस का अंतिम राजा है, यहाँ पर एक मिश हो रहा है नहीं आदा रहा है, तीक है आप लोग देख लिजेगा, तीक तो इस तरह का जाता है कुल दस राजा थे जिस ने सासन किया है, उसमें राजनेति को प्योगिदा किसी की खास दिखाई नहीं देती, वह सुमित्र ने यवनों को इसने पराजित किया था, यह उपलब्दी के रूप में दिखाई देता है, तो यह राजा है, लेकिन हाँ, एक चीज बताना में भूल गया, कभी-कभी टाइटिल इसमें यह बताना था, कि अगर आपको याद होगा, तो इसी समय तच्छसिला में हिंदिवन सासक था, जिसका नाम था, एंटियाल केड्स, यादा रहा बच्चों, एंटियाल केड्स, यह कहां का सासक था, तच्छसिला का, तच्छसिला का सासक था, और आपको जहां तक य पूत आया था जिसका नाम था हेलियोडोरस हेलियोडोरस और जब हेलियोडोरस इंदुस्तान में आया तो यह हेलियोडोरस किसके दरवार में आया था भागभद्र के दरवार में आया था ठीक है उसमें सुंग राजा कौन था भागभद्र था और यह हेलियोडोरस सीधे कहा गया था बीदिशा बीदिशा कहां है यमपी में बीदिशा में जाकर एक अस्थान है बेशनगर बेशनगर में इसने एक अभिलेख अंकित किया जिसे कहा जाता है गरूड अस्तंब जिसे क्या करते हो आप गरूड अस्तंब करते हैं और यह गरूड अस्तंब जो है कहा जाता कि भागवत धर्म का पहला अभिलेखी प्रमाड है ये गरूर अस्तम जो है बच्चों भागवत धर्म का पहला अभिलेखी ये प्रमाड है ये most important है जो कहां पर है बिदिसा के बेशनगर में किसके दोरा स्थापित हुआ था हेलियोडोरस के दोरा हेलियोडोरस किसके दरबार में आया था भागभद्र के दर्बार में आया कहां से आया था इंटियाल कीट्स के दर्बार से आया था जो कहां करा जा था तच्छ सिला करा जा था ठीक है तो यह तो रही सुंगवंस की राजनेतिक उपलब्धी हां मैं बात कर रहा था किसकी एक चीज और बताना था आपको हाँ उपाद टाइटिल की चर्चा मैं कर रहा था कि पुश्मित्र सूंग की कुछ उपाधियां हैं जो काक्सर पुश ली जाती है ठीक है देखिए उपाध तो ये उपाधियां किसके हैं पुश्मित्र सूंग के हैं बच्चों पुश्मित्र सूंग की उपाधियां ठीक है का जाता है इसकी ये उपाधियां है सेनानी इसे सेनानी कहते हैं इसे हम सेनापती कहते हैं इसे हम दो अश्मेध यग्य करने वाला कहते हैं अश्मेध है यग्य करता इसको संस्कृत में इसका कुछ और नाम है मुझे एकजैटली यहां पर हिट नहीं कर रहा है उसका कुछ संकर्षण यह इसकी उपाधियां बच्चों यह नहीं नखिएगा पूछ सकता है कभी ठीक है तो कहा जाता है कि उद्भज उद्भज का मतलब होता है अचानक उठने वाला अचानक उठने वाला अचानक उठने वाला करते ठीक है सेनानी सेनापती दोश में देगे करता उद्भज और संकर्षण यह टाइटिल है किसकी पुश मित्रिशूंग की ठीक है तो इस तरह बच्चों आज देखे आपको हम बता दें फिर से एक बार हम रिपीट कर दे रहे हैं तो आज एक बार हम आपको बता दें फिर से कि मैं आपके लिए बच्चों अभी हमने कहा कि दो क्लास जैसे आज की क्लास में हमने पुलेटिकल हिस्ट्री हमने डिसकस किया आज की क्लास में बच्चों पुलेटिकल हिस्ट्री डिसकस किया हमने और यहां से जो सबसे इंपोर्टेंट कोश्चन पूछा जाता है सबसे इंपोर्टेंट पुरस नाता है बच्चों आपके सबसे important प्रसन आता है समाज और संस्कृति से तो समाज और संस्कृति ये दो सिक्षन बेहद important होते मौर्योत्तरकाल के तो कम से कम आपको दो class हम जो है यहाँ पर मौर्योत्तरकाल की समाज और संस्कृति से लेंगे और ये बहुत ही important section है इसको किसी भी तरह मिश्मत करिएगा ये पहली सूचना है आने वाली दो class हैं मुर्योत्तर काल के सबसी important होगी इसके बाद एक दूसरी जानकारी मापको दे दें कि 9 या 10 तारिक से यानि मंगलवार या बुद्धवार से बच्चों हम आपके लिए modern history modern history यानि आधनिक भारत modern history की class हमारी प्लस पर स्टार्ट हो रही है तो आप से उम्मीद है कि आप ज्यादा से ज्यादा संख्या में जुडेंगे हाँ अगर आप जुड़ना चाहते हैं जुड़ने के क्या profit है मैंने बार बार बताया है कि जो चीजें आपको यहां मिलेंगी वो चीजें आपको इस class में नहीं मिल पाई यहां आप डारेक्ट हमसे जुड़ सकते हैं यह मेंस के point टाबिल से होगी और इसकी practice साथ साथ चलेगी यानि एक complete preparation आपको दूँगा और इसके साथ साथ फिर word history श्टार्ट होगी word history के बाद फिर IR और AC जो होगा तो यहां पर बच्चों अगर आप subscription लेते हैं यहां पर अ तो आपको 10% की छूट मिलेगी ठीक है और जो चैनल है जो सर्च करना आपको वो है an academy an academy UPSC CSC UPSC CSC ठीक है इस channel को आप search करिए प्लस channel है ठीक है यहां पर हमारे नाम को आप लोग search कर लीजे और subscription लेने के लिए आप जो है हमारे code का अगर उपयोग करते हैं तो 10% की आपको छूट दी जाएगी ठीक है यह बच्चों आप लोग ले लीजे इसको जो है और जल से जल आप होगा यह class तो वहाँ पर हम इसको जो है आसानी से कैसे अंसार आटी किया जाता कैसे लिखा जाता है ठीक कैसे हम एक दूसरे को जोडते हैं कैसे हम इसको current से जोड़ेंगे कैसे modern के section को word से जोड़ेंगे कहां पर कैसे जोड़ना है उस सारी सीज़ें यहां पर हम discuss करेंगे तो यह referral code मेरा बच्चों आप लोगों सुमीद है कि आप खुद और आप अपने यार मित्र जो भी है उन लोगों को भी जोड़ने की कोशिश करेंगे ताकि आपके लिए मैं कुछ अच्छा और अच्छे से अच्छा कर सकूँ ठीक है तो चलिए शुभरात्त्री और बहु